हाई अब्रिवान वेलकम बैक टू अनादर वीडियो दोस्तों आज मैं वीडियो सुरू कर रहा हूं अपना घर से यह हैं मेरा लड़का बाई कर दो बेडा सबको दोस्तों आज मैं कई पे घूमने जा रहा हूं तो वहां का भी कुछ वीडियो क्लिप आप लोग को दिखाए आज का ब्लॉक अच्छा लगेगा तो आप लोग वीडियो सुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा कौंसा कौंसा जगा का आप लोग वीडियो देखना चाहते हो आप लोग कॉमेंट करके बता सकते हो कोसिस करेंगे उस जगा में जाके वीडियो बराने के लिए आप लो लोग जा रहे हैं फुलेसर बांगलो में बांगलो नदी का एक किनारा में बना हुआ है जहां पे लोग पिगनिक मनाने के लिए आता है फाइनली दोस्तो बांगलो में आ गया हूँ आप लोग देख सकते हो कितना भीड़ी लगा हुआ है यहां पे और नदी का किनारा में आदमी लोग बैठे हुआ है तो यह जो जगा है डिसेंबर और जन्वारी महिने को बहुत ज्यादा भीड़ होता है क्यूंकि इस जगा में पिगिरिंग मनाने के लिए बाहर से लोग आता है तो यह जगा बहुती सकून जगा है यहां पे कोई भी प्रॉल्ब्लेन नहीं होता है किसी तरीके का यहां पे आप लोग को टिकेट भी लेने का जरूरत नहीं है कोई भी बंदा इस जगा में आ सकता है तो हम लोग भी आ फाइनल तो किसी जगह में जाके बैड़ते हैं कि दोस्तों देखे कितना तेज हावा चल रहा है और यहां पर हर तरीके का आप लोगों को चट पटी समान खाने को मिलेगा जैसे गुल गप्पा हो गुल गप्पा को यहां पर बोलता है फुचका और आइसक्रीम बगारा भी मिलेगा और चाट पाबड़ी बगारा भी तो यहां का भीव कुछ इस तरीके का है। कि इतना तेज हावा चल रहा है और ये साम होने वाला है जिसके बज़ा से हावा भी बहुती प्यारा लग रहा है तो पीछे से भीव देखिए कितना अच्छा लग रहा है और यहाँ पे आने के लिए आप लोग को साम के टाइम आने पे ही सबसे वेटर है क्योंकि दोपहर या सूबे आते हो तो गर्मी ज़्यादा लएगा साम को आओगे तो इस जगह में ठंडे ठंडे हवा का फिलिंग आएगा और आप लोग भी अच्छा लगेगा मैं जबी भी चुट्टी में आता हूँ इस जगह में आके घुम के जरूर जाता हूँ तो अभी साम होने वाला है जिसके वज़ाद से आप लोगो थोड़ा सा धुन्दला सा नजर आ रहा है और यहां से जहाज भी जाता है और बोड भी जाता है यहां पर वैटके आपनों के साथ टाइम बिताना बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोग भी मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा है कि आपको बता नहीं सकता यह मेरा फास्ट ब्लॉक है इंडिया का तो इस वीडियो को आप लोग जादा से जादा सापोर्ट कीजिए इस वीडियो को सेयर कीजिए लाइक कीजिए ऐसे ही आप लोग प्यार देते रहिए तो अभी साम होने वाला है तो एक छोटा सा वीडियो मैंने आप लोग को बना तहे